हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल Rk Study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइस आज हो गया है ग्यारह जनवरी और इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। गाइस एग्जाम को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट परेशान है कि एग्जाम जो है वो ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा या फिर टाल दिया जाएगा। इसको लेकर बहुत सारे मैसेज मेरे पास आ रहे हैं, बहुत सारे न्यूज़ का लिंक भेजा जा रहा है और वहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि तरह तरह के जो न्यूज़ें हैं उसमें जो पॉलिटेक्निक की एग्ज़ाम है, जो सेमेस्टर एग्ज़ाम है, उसको टालने की आशंका जताई जा रही है। ठीक है, तो गाइस इसी के बारे में आज बात करेंगे, क्या ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है। ठीक है, क्योंकि जो छात्र हैं वो उनके पास अभी मान लीजिए आठ नौ या दस दिन टाइम है और उसी में पढ़ना है उन लोग को, और यहाँ पे जो न्यूज़ वाले हैं वो ऐसे ऐसे न्यूज़ दे रहे हैं जैसे कि लग रहा है कि जो पॉलिटेक्निक की परीक्षाएं हैं वो टल सकता है। ठीक है, तो इसी के बारे में आज पूरा डाउट क्लियर करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे हेडलाइन में देख सकते हैं कि सेमेस्टर परीक्षा स्थगित होने की संभावना जताई जा रही है। यहाँ पे कानपुर से ये डायरेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं कि कोरोना के बढ़ते मामले में, यहाँ पे देख सकते हैं कोरोना के बढ़ते मामले के कारण जो पॉलिटेक्निक की संस्था में 20 जनवरी से प्रस्तावित जो एग्जाम थे वो सेमेस्टर परीक्षा स्थगित हो सकती हैं। सोमवार को प्रभावित शिक्षा निर्दे-, निर्देशक के साथ संयुक्त निर्देश विशेष सचिव प्रभावित शिक्षा और तमाम यहाँ पे देख रहे हैं कॉलेजों के प्रधानाचार्य की बैठक में परीक्षा संचालन को लेकर चर्चा हुई। तय हुआ है कि 16 जनवरी के बाद अगर कोविड के मामले बढ़ते हैं तो परीक्षा स्थगित होगी या इन्हें ऑनलाइन कराया जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आप सभी को बता दें कि यदि अगर एग्ज़ाम ऑनलाइन होता है, ठीक है, यदि ये ऑनलाइन होता है तो आपको उसके लिए टाइम दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि तुरंत, जैसे कि हम लोग तो जो भी तैयारी किए हैं वो ऑफलाइन बेसिस पे किए हैं, तो हम लोग ऑनलाइन जो एग्ज़ाम है उसको तो डायरेक्ट दे नहीं सकते हैं, तो उसके लिए हो सकता है एक डेढ़ महीने का टाइम मिले। आगे यहाँ पे हम लोग ये भी बात करेंगे जो एग्ज़ाम होगा वो टलेगा या नहीं टलेगा, तो लास्ट तक देखते रहिएगा वीडियो, ठीक है। बीच में कोई भी स्टूडेंट देखकर कमेंट नहीं करके जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रभावी शिक्षा परिषद के निर्देशक मनोज कुमार ने बताया है कि बैठक में संस्था में चल रहे कोर्सों के साथ ही ऑनलाइन कक्षाएं संचालित करने को लेकर वार्तालाप यहाँ पे चल रही है और साथ ही 20 जनवरी से प्रस्तावित सेमेस्टर परीक्षा के आयोजन पर भी चर्चा हो रहा है या विचार हो रहा है। चूँकि अभी शासन के निर्देशानुसार 16 जनवरी तक संस्था को बंद करके रखे हुए हैं, कक्षाएं चलाई जा रही है, वो भी ऑनलाइन कक्षाएं चलाई जा रही है, जिसकी न्यूज़ हम आप सभी को पहले भी दे चुके हैं। नोटिस Bteup ने नोटिस भी जारी किया था कि जो सोलह तक है वो कॉलेजें बंद रहेंगी लेकिन ऑनलाइन क्लासेज चलाई जाएंगी। तो गाइस यहाँ पे आप सभी को बताना चाहते हैं कि जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन हो, अगर बीस सोलह तारीख के बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो कोरोना है अगर बढ़ता है, ठीक है, अगर बढ़ता है तो हो सकता है ऑनलाइन कराया जाए या तो फिर जो अभी जो एग्ज़ाम होना है वो टाल देंगे, ठीक है। अभी कंफर्म नहीं किया गया है, तो हम लोग सोलह तारीख तक इंतज़ार नहीं करना है, ठीक है। किसी भी स्टूडेंट को सोलह तारीख तक इंतज़ार नहीं करना है, उसको पढ़ना है, ठीक है।
यहाँ पे देख सकते हैं स्टडी पावर पॉइंट जो सर थे वो भी यहाँ पे पॉलिटेक्निक विषम सेमेस्टर की परीक्षा टालने का तय जो है इन पे वीडियो बना चुके हैं और ये बता भी रहे हैं यहाँ पे कि संभावना की जा रही है, ठीक है। देख सकते हैं कि 16 तक कोरोना संक्रमण का फैलता बढ़ता रहा तो टाल दी जाएंगी परीक्षाएं, ठीक है। यानी कोरोना संक्रमण जो है इस तरह बढ़ता रहा तो टालने की संभावना है। यहाँ पे क्लियर नहीं बताया गया है कि जो पॉलिटेक्निक परीक्षा है वो रद्द कर दी गई है, ठीक है। बहुत सारे आपको न्यूज़ में देखने को मिल रहा होगा, लेकिन अभी उसको सभी लोग नज़रअंदाज करते हुए अपना पढ़ाई करेंगे। सभी लोग से रिक्वेस्ट है, वही चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है जो हमने अभी पढ़े हैं, ठीक है। तो आप सभी से बस इतना ही अनुरोध है कि अपना भी जो पढ़ाई है वो करते रहिए, सोलह सोलह तारीख इंतज़ार ना कीजिए, ठीक है। यदि पढ़ लेते हैं, ठीक है, आपका सब चीज़ तैयार हो जाता है तो आगे जो भी एग्ज़ाम होगा जब भी होगा तो आप उसके लिए अवेलेबल रहेंगे। ऐसा नहीं है कि आप फिर उसके लिए फिर से तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग ये न्यूज़ जो है वो देखिए, समझिए और उसके बाद फिर अपना निर्णय लीजिए, ठीक है। अपनी पढ़ाई बिल्कुल किसी को नहीं छोड़ना है। तो बस यही आप सभी को समझाना था। I hope कि आप सभी लोग को ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें जिससे कि सभी लोग अपना पढ़ाई कंटिन्यू करते रहें, ठीक है। क्योंकि अभी Bteup जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी करता तब तक हम लोग न्यूज़ पर कोई बातें नहीं करेंगे। इस बात को सभी लोग स्टूडेंट ध्यान रखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।